नवश्कार दोस्तो मैं हम कुश्वर्मा आप देख रहे हैं मैडिसन केंग दोस्तो जैसे कि आप सभी जानते हैं कि लॉक्डाउन के चलते हम मार्केड से या कुछ मेडिकल शॉप से दवाईयें ज्यादा पर्चेस नहीं कर पाते हैं ज्यादा डॉक्टर को नहीं दिखा पा तो ऐसे कंडिशन ऐसे सिम्टम होते ही रहते हैं इस मौसम में दोस्तो अगर आप डॉक्टर के पास नहीं जा पाते हैं इस टाइम तो आप इस सिरफ का इस्तमाल कर सकते हैं तो वहीं दोस्तो हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं दोस्तो अगर आप हमारे चैनल पर नए Sibla का ले सकते हैं या Elcom का कोई भी company का ले सकते हैं तो यहाँ पर हम बात करेंगे Sarah Life यह product बनाती है दोस्तों और 20 रोपे इसका MRP है और यहाँ पर expired rate दे सकते हैं और दोस्तों यह dry syrup है तो friend में बता लिता हो कौन सी condition के लिए हमें इस syrup को अपने बच्चों को देना है दोस्तों अगर आपके बच्चा एक साल का है या उससे नीचे का आठ महीने का है तो आप उसी condition में भी इस syrup का इस्तमाल करें अगर आपके बच्चों को सर्दी होती है या खासी होती है अलका बुखार आता है बहुत ज़्यादा सर्दी हो जाती है चेस्ट इंफेक्शन हो जाती है बच्चा रोता है तो शाती घडर घडर होती है तो इस condition में आप सी मौक सिरप का इस्तमाल कर सकते हैं तो दोस्तों यहाँ पर हम बात करेंगे अगर आप साथ में सिरप यहाँ फिर सिरप का इस्तमाल करें अगर आपके बच्चों को ज़्यादा जुखाम होता है सर्दी होती है तो सिरप का इस्तमाल करें साथ में प्लस सी मौक सिरप भी दे दोस्तों आपके बच्चों को बहुत चल्दी आराम मिलेगा तो हम बात कर रहे थे अभी इसकी फायदे के बारे में जो की चेस्ट इंफेक्शन जैसे सर्दी खांसी जुखाम के बारे में आप इसको पहले ही दोस्तों एडवांस में रख ले केरेक शॉप से या मेडिकल शॉप से किसी भी दुकान से लेकर इसको रख ले आपने बच्च आपने घर में ना रखें दोस्तों डॉक्टर की सला से हर एक काम करें यह सिर्फ नॉलिज के लिए है तो यहां पर आप बात करेंगे इसके साइड एफेक्ट के बारे में तो साइड एफेक्ट हो सकते हैं आपको यह आपके बच्चों को दस लग जाएंगे कई वरी पेट क फुलावट या फिर उल्टी हो जाना इस परकार के आपके बच्चों को सिम्टम देख सकते हैं तो दोस्तों आपके यह रिव्यू कैसा लगा अगर आई वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर जरू करिएगा धन्यवाद